ये आकाशवाणी है। प्रस्तुत है कार्यक्रम सुर्खियों में। इसके अंतर्गत सुनिए हर घर तिरंगा श्रृंखला के अंतर्गत विशेष कार्यक्रम तिरंगा अभियान की देशव्यापी तैयारी।
हर हिंदुस्तानी के नजदीक है ये, हर डर भुला देता है, तिरंगा एक जोश जगा देता है। सूरज सा नारंगी तेज है इसमें, शांति का सफेद संदेश है इसमें, इसमें खुशियों की हरियाली है, ये चक्रवर्ती चक्रधारी है। वो फसलों सा लहराता है, वो हर ऊंचाई से ऊपर जाता है, इसकी अलग ही शान है, ये हमारा तिरंगा महान है।
प्रेम सुधा बरसाने वाला, वीरों को हर्षाने वाला।
भारतीय राष्ट्रीय ध्वज पूरे राष्ट्र के लिए गौरव का प्रतीक है। ये तिरंगा है जो भारत को एक जीवंत लोकतंत्र के रूप में स्थापित करता है। हर घर तिरंगा अभियान से एक एक भारतवासी के दिल में देशभक्ति की भावना पैदा करना इस अभियान का मुख्य उद्देश्य है। राष्ट्र निर्माण के लिए अथक प्रयास करने वालों के योगदान को याद दिलाने के लिए हर घर तिरंगा अभियान को सरकार ने एक जन आंदोलन बनाने का संकल्प लिया है। राष्ट्रीय ध्वज से हर देशवासी का विशेष लगाव है। तिरंगा हमारा गर्व है, हमारी पहचान है। भारत के स्वतंत्रता के 75 साल पूरे होने पर आजादी के अमृत महोत्सव का जश्न देश भर में मनाया जा रहा है। ऐसे में सरकार ने तिरंगे से और आत्मीय संबंध बनाने को प्रोत्साहित करने के लिए हर घर तिरंगा अभियान की पहल की है।
ये अभियान अपने तिरंगे की आन, बान और शान को समर्पित है। ये हर एक देशवासी को देश निर्माण में उसके योगदान के प्रति प्रतिबद्धता और जज्बे को दिखाने का अवसर देता है। राष्ट्रीय ध्वज के रूप में डिजाइन को बनाने वाले स्वतंत्रता सेनानी श्री पिंगली वेंकैया थे। 22 जुलाई 1947 को संविधान सभा में राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकार किया गया। 22 जुलाई के महत्व को समझते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 जुलाई 2022 को हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत की, जो अब सरकारी कार्यक्रम न होकर एक जन आंदोलन बन गया है।
मेरे प्यारे देशवासियो, आजादी के अमृत महोत्सव के तहत 13 से 15 अगस्त तक एक स्पेशल मूवमेंट हर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा का आयोजन किया जा रहा है। इस मूवमेंट का हिस्सा बनकर 13 से 15 अगस्त तक आप अपने घर पर तिरंगा जरूर फहराएँ या उसे अपने घर पर लगाएँ। तिरंगा हमें जोड़ता है, हमें देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरित करता है। साथियो, आजादी के अमृत महोत्सव में हो रहे इन सारे आयोजनों का सबसे बड़ा संदेश यही है कि हम सभी देशवासी अपने कर्तव्य का पूरी निष्ठा से पालन करें। तभी हम उन अनगिनत स्वतंत्रता सेनानियों का सपना पूरा कर पाएंगे, उनके सपनों का भारत बना पाएंगे। इसलिए हमारे अगले 25 साल का ये अमृतकाल हर देशवासी के लिए कर्तव्य काल की तरह है। देश को आजाद कराने हमारे वीर सेनानी हमें ये जिम्मेदारी देकर गए हैं और हमें इसे पूरी तरह निभाना है।
ध्वज के साथ हमारा संबंध हमेशा व्यक्तिगत से कहीं ज्यादा औपचारिक और संस्थागत रहा है। स्वतंत्रता के 75वें वर्ष में एक राष्ट्र के रूप में तिरंगा को सामूहिक रूप से घर लाना न केवल तिरंगे से व्यक्तिगत संबंध का प्रतीक बन जाता है, साथ ही राष्ट्र निर्माण के प्रति हमारी प्रतिबद्धता का परिचय भी है। इस पहल के पीछे की सोच है लोगों के दिलों में देशभक्ति की भावना जगाना और अपने राष्ट्रीय ध्वज के बारे में जागरूकता भी बढ़ाना।
है कि लोग स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर अपने अपने घरों में राष्ट्र ध्वज फहराकर इस पावन पर्व पर राष्ट्र प्रेम और राष्ट्र अभिमान की भावना का अनुभव कर सकें। स्वतंत्र राष्ट्र के अपने ध्वज को हर देशवासी को फहराने का गौरव प्रदान करने में हमारे अनेक प्रधानमंत्री ने अपने ट्वीट संदेश में देशवासियों से आग्रह किया है कि वे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इस अभियान से जुड़े कार्यक्रमों की फोटो और वीडियो अपलोड कर जन जन तक पहुंचाने में सहयोग करें। जिस प्रकार सरकार आजादी का अमृत महोत्सव के तहत हर घर तिरंगा अभियान चला रही है, उससे हर एक भारतवासी अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है। ये तिरंगा, ये हमारी शान है। विश्व भर में भारती की अमिट पहचान है। ये तिरंगा हाथ में ले, पग निरंतर ही बढ़े। ये तिरंगा हाथ में ले, दुश्मनों से हम लड़ें। ये तिरंगा विश्व का सबसे बड़ा जनतंत्र है। ये तिरंगा वीरता का गूंजता एक मंत्र है। ये तिरंगा वंदना है, भारती का मान है। ये तिरंगा हमारी शान है।
तिरंगा श्रृंखला के अंतर्गत विशेष कार्यक्रम तिरंगा अभियान की देशव्यापी तैयारी। ये कार्यक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया। इसे आप हमारे mobile app news on AIR और YouTube channel news on AIR official पर भी सुन सकते हैं। इस कार्यक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें ईमेल कर सकते हैं। पता है A I R N S D talks at Gmail dot com. ये कार्यक्रम फिर से सुनने के लिए लॉग ऑन करें हमारी website news on A I R dot N I C dot I N.